इरान के राज़्टपती इब्राहिम रईसी की रविवार को हेलिकाप्टर क्रैश में मौत हो गई उनके साथ इस दुरगटना में इरान के विदेश मंत्री होसेन अमेर अब्दुलियान की मौत हो गई रईसी की मौत पर दुनिया भर के लोग दो धड़ों में बटे हैं कुछ लोग उनके मौत पर जश्ट मना रहे हैं तो कुछ उनकी मौत को संदिक्द मान रहे हैं उनकी मौत के पीछे इसराइल का हाथ माना जा रहा है रैसी की मौत के पीछे इसराइल का हाथ कहे जाने के बाद रूस भी इस मामले में खुल कर सामने आ गया है क्योंकि रूस अमेरिका के बीच चल रहा तनाओ किसी से चिपा नहीं है यही वज़ाए कि कुछ लोगों का मानना है कि अगर इसके पीछे इसराइल का हाथ है तो कहीं न कहीं इसमें अमेरिका की भी भूमिका है क्योंकि अमेरिका और इरान की भी पुरानी दुश्मनी है रूसी राश्टपती ब्लादीमिर पुतिन ने कहा है कि जिस हलीकॉप्टर दुरगतना में इरानी राश्टपती इब्राहिम रैसी और अन्यधिकारी मारे गये हैं उस दुरगतना की जाच में इरान की मदद करने के लिए रूस तयार है पुतिन ने संसत के निचले सदन के अध्यक्ष के साथ एक बैठक में कहा कि यदि हमारे सायोगियों को इसकी जरूरत है तो हम इस दुरगटना के कारों की जाच के लिए उन्हें विशेश सहायता प्रदान करने के लिए तयार है इसी दौरान उन्होंने रैसी के अंतिम संसकार में शामिल होने के लिए इरान की अपनी यात्रा से पहले बैठक में रैसी की मौत को बड़ी खशती बताया पुतिन ने कहा कि वो वास्तों में एक विश्वस्नी और आत्मविश्वास से लब्रेज व्यक्ती थे जो हमेशा अपने देश के राष्ट्रे हितों के लिए काम करते थे पुतिन ने कहा कि वो अपने शब्दों के पक्य बखती थे और उनके साथ काम करना खुशी की बात थी हाला कि पुतिन ने पृतिग्या की कि रूस इरान के साथ अपना सहयोग जारी रखने के लिए तयार है क्योंकि दोनों देशों ने रईसी के दोर में भी एक दूसरे का सहयोग किया था उन्होंने कहा कि हम अपनी तरफ से रूसी इरानी संबंदों को इसी तरह जाली रखने की पूरी कोशिश करेंगे आपको बता दे कि पुतिन और रईसी की अंतीम बैठक साथ दिसंबर 2023 को रूस में हुई थी इससे पहले उन्होंने एक आउनलाइन ब्रिक्स शिकर सम्मेलन में भाग लिया था सितंबर 2022 में समरकंद में शरंगाई सायोग संगठन स्सीओ शिकर सम्मेलन के मौके पर दोनों राश्टपतियों ने कहा था कि उनके देशों के बीच सभी ख्षत्रों से सक्रिय रूप से सहयोग हो रहा है दोनों निताओं के बीच फोन पर आखरी बार 16 अप्रिल को बाचीत हुई थी आपको बता दे कि रैसी का हैलिकॉप्टर 19 मई को इरान के पुर्वी अजरबेजान प्रांथ में दुरगटना ग्रस्त हो गया इसमें इरान के शिर्स राजने होसेन अमीर अब्दुलाहियन पुर्वी अजरबेजान के गवर्नर मालिक रहमती सहीत राष्टपती के सुरक्षा से जुड़े लोग भी विमान में श्रामिल थे दुरगटना में पांच यात्रियों और चालक दल के तीन लोगों की मौत हो गई हाला कि दुरगटना के कारों की जाँच के लिए एक जाँच पैनल गठित किया गया था फिलाल रहिसी की जगा उप राष्टपती मुहमद मुखबर इरान के कारेवाहक राष्टपती बने हैं 25 जून को राष्टपती का चुना होता है इसके बाद अगले राष्टपती का चुना होगा